Cambodian Genocide Welcome to Study IQ मेरा नाम है आदेश सिंग दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं इतिहास में हुए एक ऐसे जेनोसाइड की जिसके विक्टिम्स, फैमिलीज और पूरी कम्यूनिटी आज भी जस्टिस के इंतिसार में है ये जेनोसाइड हुआ था केमबोडिया में खमेर रूश के सरकार के दोरान खमेर रूश के लीडर का नाम था पॉल पॉट जिसने 1975 से 1979 तक केमबोडिया पर रूल किया था ये चार साल केमबोडिया के इतिहास के काले अध्याई कहे जा सकते हैं इस दोरान दुनिया ने ऐसा नरसंगहार देखा जिसे देखकर इंसानियत शर्मसार हो गई दोस्तों कैमबोडियन जेनोसाइड के बारे में बात करने से पहले ये ध्यान रखना जरूरी है कि इस समय वर्ल्ड स्टेज पर कोल्ड वॉर अपनी पीक पर चल रहा था और 1949 में चाइना में Communist Revolution के बाद Mao Zedong पाउर में आ चुके थे Mao की Communist Ideology East Asian Nations में तेजी से स्प्रेट हो रही थी ऐसी ही सोशो पोलिटिकल सिजुएशन कैमबोडियन जेनोसाइड को जन्म देती है आईए सबसे पहले जानते हैं कि Khmer Rouge पाउर में कैसे आती है Rise of the Khmer Rouge दोस्तों कैमबोडिया साउथीस्ट एजिया में लोकेटिड एक देश है जिसकी कैपिटल का नाम नॉमपैन है जेनोसाइड से पहले यहां की पॉपिलेशन लगभग 7 मिलियन थी जिनमें ज्यादा तर बुधिस्ट थे कैमबोडिया के बॉर्डर पर Thailand, Laos और वियतनाम लोकेटिड है इसके अलावर Northern बॉर्डर पर चाइना भी इसकी close proximity पर है 1953 में कैमबोडिया को करीब 100 साल बाद French colonial rule से आजादी मिलती है और power कैमबोडिया के प्रिंस सीहनूक के पास आ जाती है इनके रूल के समय पडोसी देश वियतनाम में civil war शुरू हो जाता है जिसमें communist North वियतनाम और South वियतनमीज आमी जिसे US help कर रहा था आमने सामने होते हैं इस दोरान कैमबोडिया दोनों ही sides को support देकर अपनी neutrality maintain करता है वियतनाम को supplies के लिए Cambodian ports यूज करने दिये जाते हैं वियतनाम साउथ वियतनाम में active communist national liberation front का पार थी और वियतनाम war में South वियतनाम के against fight कर रही थी साथी US को Cambodia में वियतनाम के hideouts को secretly bomb करना भी अलाव किया जाता था लेकिन 1970 में Prince Sihanouk को Cambodian army के lieutenant general Lon Nol एक military coup के थूँ पावर से हटा देते हैं इसके बाद Cambodia में नई Khmer Republic government form होती है और Lon Nol इसके president बनते हैं ऐसी situation में Prince Chinook और उनके followers Khmer Rouge नाम की communist gorilla organizations के साथ हाथ मिला लेते हैं दोस्तों Khmer Rouge gorilla organization 1970 में स्थापत की गई थी इसके leader Paul Pott ने France में शिक्षा प्राप्त की थी और ये Maoist या Chinese communism को काफी पसंद करता था Paul Pott, Maoist communist model पर based एक नए Cambodia का creation करना चाहता था उसका एम था Cambodia को primitive year zero की तरफ ले जाया जाए जहां सभी citizens rural work projects में काम करेंगे और सभी western innovations को destroy कर दिया जाएगा Paul Pott अपने troops को train करने के लिए Chinese training tactics adopt करता है और वियत कॉंग का support भी लेता है और फिर जल्दी ही एक strong military force तयार कर ली जाती है 1970 में Khmer Rouge US-backed Khmer Republic के साथ civil war शुरू कर देती है Lon Nol की government pro western anti-communist रुख इकतियार कर चुकी थी और Cambodia से North Vietnamese और वियत कॉंग forces के withdrawal की डिमान कर रही थी इसका मतब ये हुआ कि Lon Nol ने Prince Sihanuk के neutrality stance को abandon कर दिया था इसकी जगह पर उन्होंने US और South Vietnam के साथ close ties establish कर लिये थे US troops अब खुले आम Cambodia में घुसने लगी थी और वहां से वियत कॉंग के साथ अपना संखर्ष जारी रख रहे थे इसी वजह से Cambodia जल्दी ही battlefield बन जाता है और US troops, air bases, barracks और weapons को harbor करने लगता है Suspected वियत कॉंग targets को खत्म करने के चक्कर में American B-52 bombers के द्वारा करीब 7,50,000 Cambodians भी मारे जाते हैं इस heavy American bombardment और lawn nol के America के साथ collaboration ने पॉल पॉट के खमैरूज गोरिला movement को नए recruits देने का काम किया बड़े सतर पर Cambodian lives के loss की वजह से बहुत से Cambodians Western democracy से disenchanted महसूस करते हैं ऐसे में पॉल पॉट का communism उनके लिए नई hope, promises और national peace की images लेकर आता है साथी चाइना भी communism के spread के लिए इस समय भारी मदद दे रहा था जिसकी वजह से 1975 तक पॉल पॉट के forces की संख्या 7 lakh से उपर हो गई थी 1975 में ही खमैरूज के गोरिला forces लॉन नॉल की government को हरा देते हैं इसके बाद Cambodia में खमैरूज की सरकार बनती है और यहीं से शुरू हो जाता है Cambodian genocide का भयानक सिलसिला Turning Cambodia into a communist model and the resulting genocide दोस्तों खमैरूज के power में आते ही Cambodia को माउस चाइना के communist model में reconstruct करने का mission भी शुरू हो जाता है खमैरूज का मानना था कि ideal communist model अचीव करने के लिए सभी Cambodians को collective farms में laborers की तरह काम करना होगा और जो भी इस system को oppose करेगा उसे रास्ते से हटाना होगा यही extremist policies Cambodian genocide को जन्म देती है Cambodian के लोगों को forcefully उनके घर से बाहर करना शुरू कर दिया जाता है बीमार, disabled, old और young लोग जो collectivized farms और labor camps तक की journey नहीं कर सकते थे उन्हें मौके पर ही मार दिया जाता था साथी ऐसे लोगों की भी हत्या कर दी जाती है जो जाने से मना करते हैं इसके अलावा नई government को oppose करने वाले सभी लोगों की भी यही सजा होती है इनकी target list में intellectuals और western educated cambodians भी थे शहर से जबरदस्ती लोगों को गाउं भेज दिया जाता है citizens के सभी civil और political rights को हत्म कर दिया जाता है बच्चों को parents से अलग करके forced labor camps में डाल दिया जाता है factories, schools, universities, hospitals और सभी private institutions बंद कर दिया जाते है और इनके owners पुराने employees और उनकी extended families तक का murder कर दिया जाता है religion ban कर दिया जाता है Buddhist monks और Christian missionaries की निर्दैता से हत्या कर दिया जाती है templess और churches को जला दिया जाता है खमेर रूज के अंदर कुछ racist sentiments भी मौजूद थे लेकिन जियादा तर हत्याएं militant communist transformation के extremist propaganda से ही inspired थी foreign language बोलने पर, चश्मा पहनने पर, हसने पर या रोने पर लोगों को गोली मार देना आम बात हो गई थी Paul Pot की ideology को एक खमेर slogan के जरिये समझा जा सकता है इसमें कहा गया है कि To spare you is no profit, to destroy you is no loss यानि कि तुम्हें छोड़ देने में कोई फाइदा नहीं है और तुम्हें खत्म करने में कोई नुकसान नहीं मतलब यह हुआ, किसी ना किसी तरह लोगों की हत्या ही करनी है और Cambodian establishment में जान की कोई कीमत नहीं थी Especially अगर वो communism को न मानते हो जो Cambodians बच जाते हैं उन्हें endless hours के लिए minimum ration पर unpaid labor की तरह काम करना पड़ता है उन्हें military barracks की तरह public commune में रहने के लिए force किया जाता है जहां हमेशा ही खाने की कमी बनी रहती थी और अलग-अलग तरह की बीमारी फैलती रहती थी मतलब जीना तो मरने से भी ज्यादा कठिन हो जाता है गुलामों की तरह काम करने, भूखे रहने, इंजुरी और illness के कारण बहुत से Cambodians physical work करने में असमर्थ हो जाते थे और system पर फालतू खर्चा समझ कर खमेर रूश इनकी भी हत्या कर देता था जेनोसाइड की ये भयानक कंडिशन्स तीन साल तक ऐसे ही चलती रहती है 1978 में वेतनाम कैंबोडिया का इन्वेजन करता है और 1979 में फाइनले खमेर रूश की सरकार का एंड होता है पॉल पॉट के शासनकाल में 30 लाख से भी ज्यादा लोगों की हत्या हुई थी यानि कैंबोडिया की गरीब 25% पॉपिलेशन इस दौरान खत्म हो जाती है लेकिन कैंबोडियन्स की परिशानी अभी भी खत्म नहीं होती कमेर रूश के फॉल के बाद भी ये लोग सफर करते रहते हैं आफ्टमाथ और कमेर रूश फॉल दोस्तों 1978 में जब वियतनमीज कैंबोडिया पर अटैक करते हैं तो उन्हें लिबिरेटर की तरह देखा जाता है क्यूंकि वो कैंबोडियन पीपल को पॉल पॉट की जैनोसाइडल रेजीम से मुक्ती दिलाते हैं लेकिन जब 1979 में वियतनम कैंबोडिया पर अपना कंट्रोल इस्टैबलिश करता है तब कैंबोडिया पूरी तरह से बरबादी की हालत में था पॉल पॉट के समय में एकॉनमी फेल हो चुकी थी और सभी प्रोफेशनल्स, एंजिनियर्स, टेकनिशन्स और प्लैनर्स जो कैंबोडिया को री ओर्गिनाईज कर सकते थे उन्हें तो जैनोसाइड के दौरान मार दिया गया था कॉम्योनिस्ट वियतनम के कंट्रोल में होने के कारण वेस्टन डेमोक्राटिक स्टेट्स भी कंबोडिया के लोगों की मदद के लिए तयार नहीं थे इसके उल्टा यूएस और यूके एक्जाइल में गए खमैरूज के फोर्सेज को फाइनांशल और मिलिटरी सपोर्ट दे रहे थे क्यूंकि इस समय खमैरूज ने वियतनाम और कॉमिनिजम का विरोध करने की शपत ले ली थी इस वजह से जिन वियतनमीज को लिबरेटर समझा जा रहा था वो जल्दी ही अन्वेलकम ओक्यूबायस बन गए थे इसका एक कारण ये भी था कि ये दस साल के लंबे समय के लिए कैमबोडिया पर अपना कंट्रोल रखते हैं एक तरफ ये हॉस्टाइल वियतनमीज ओक्यूपेशन और दूसरी तरफ खमैरूज की गोरिला फॉसेस का कंटिनूड थ्रेट कैमबोडिया को अंडर डिवेलप्ड कंटिशन्स में बनाए रखता है बहुत से कैमबोडियन्स देश छोड़कर थाइलैंड माइग्रेट करने लगते हैं इस जर्नी के दौरान कुछ भूग से मरते हैं तो कुछ खमैरूज के सोलजर्स द्वारा वेस्टन बॉर्डर पर बिचाई गई लैंड माइन्स का शिकार हो जाते हैं जो थाइलैंड पहुँच जाते हैं वो कैम्प्स में अपने साथ मलेरिया, टाइफॉइड, कॉलरा जैसी जानलेवा बीमारी भी ले जाते हैं यूमन राइट्स ग्रूप्स के अनुसार खमैरूज के फॉल के अगले ही साल 6,50,000 लोगों की मृत्य होती हैं इसके अलावा 1978 से 1989 तक चले मिलिटरी कॉन्फिक्ट्स में और 14,000 कैमबोडियन सिविलियन्स को अपनी जिंदगी से हाथ धोना पड़ता है 1989 में वियतनाम कैमबोडिया से विद्रौ करता है और 1991 में एक पीस अग्रीमेंट साइन किया जाता है बुधिसम को फिर से उफिशल रिलेजिन घूशित किया जाता है और 1993 में कैमबोडिया में पहले डेमोक्राटिक एलेक्शन्स होते हैं लेकिन जिन्होंने कैमबोडिया की ये हालत कर दी उनका क्या आए ये जानते हैं जस्टिस फ़र जेनोसाइड विक्टिम्स नॉट सो इजी दोस्तों कैमबोडियन जेनोसाइड के विक्टिम्स को जस्टिस देने के लिए यूएन मेंबर्स ने 1994 में खमैरूश ट्राइबियूनल की डिमांड की थी जिसके बाद इक्स्टरोडिनरी चेमबर्स इन दे कोर्ट्स अव कैमबोडिया ECCC को इस्टैबलिश किया गया था और नॉवेंबर 2007 में फाइनली ट्राइल शुरू किया गय थे जो आज तक चल रहे हैं बहुत से सस्पेक्टिद पर्पिटरेटर्स तो वियतनाम के साथ मिलिटरी स्ट्रगल में मारे गय थे कुछ लोगों को खमयरूश के लिए खत्रा मान कर खुद ही इलिमिनेट कर दिया गया था 1997 में खमयरूश के मेंबर्स ने पॉल पॉट को अरेस्ट किया था और एक मॉक ट्राइल में पॉल पॉट को गिल्टी माना गया था लेकि 1998 में नैचरल कॉज़स के कारण पॉल पॉट की मृत्यू हो जाती है यानि कि अपने गुनहा की सजा काटने के लिए ये जिन्दा नहीं बचता है खमयरूश को 1999 में ओफिशिली डिस्बैंड कर दिया जाता है ECCC Tribunal की अकसर आलोचना होती है क्योंकि 11 साल ओपरेशनल रहने के बाद भी ये सिर्फ तीन ही कन्विक्शन्स दे पाई थी और इस पर 300 मिलियन डॉलर खर्च हो चुके हैं क्राइम की गंभीरता को देखते हुए हम कह सकते हैं कि जैनोसाइड के विक्टिम्स के साथ जस्टिस आज तक नहीं हो पाई है कंक्लूशन दोस्तों केंभोडियन जैनोसाइड हुमानिटी को शर्मसार कर देने वाली घटना है इतने बड़े स्तर पर लोगों को मार दिया जाता है और इंटरनाशनल कम्यूनिटी कुछ भी नहीं कर पाती खुद को हुमन राइट्स का रखवाला कहने वाला यूएस उस समय खुद वियतनाम में हुमन राइट्स के वाइलेशन्स में बिजी था कैंभोडियन लोगों के साथ कोई भी हमदर्दी नहीं दिखाय जाती पॉल पोर्ट रेजीम के ये चार साल सिर्फ कैंभोडियन हिस्ट्री के ही नहीं बलकि पूरी हुमन हिस्ट्री के काले अध्याई में गिने जा सकते हैं हम बस यहीं उम्मीद करते हैं कि कैंभोडियन विक्टिम्स को जल्द ही जस्टिस मिले और फ्यूचर में कभी कोई रेजीम फिर ऐसा करने की सोच न सके